सेल्फी प्रकाश एक मोटा वेकल इंस्पेक्टर है वो और उनका बेटा गबू विजय के बहुत बड़े फैंस हैं विजय के पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं होता और इसलिए वो भूपाल के आर्टियो में उम्प्रकाश के पास जुगार करके लाइसेंस बनवाने निकल है कि विजय को लाइसेंस दिला कर वो उसके साथ एक सेलफी लेने का खुआप पूरा कर सकता है लेकिन परसनल लाइफ में कुछ प्राबलम्स होने की वज़े से विजय का मूट खराब होता है आर्टियो में मीडिया को देखकर उसे लगता है कि उम्प्रकाश उसका आर्ट इंडिस्टैंडिंग की वज़े से डील बहुत बुरी तरीके से एंड होती है और उन दोनों के बीच में मामला काफी एसकलेट हो जाता है क्या होता है जब जिस इनसान को आप पूछते हैं उसके ही साथ आपकी दुश्मनी हो जाए ये देखने के लिए आपको देखनी में बात करते हैं जब भी दो अच्छे कैरेक्टर एक दूसरे के सामने आते हैं तो नेक्स लेवल का इंटर्टेन्मेंट ओडियंस को देखने को मिलता है फिर चाहे वो आरारार में रामचरन और एंटी आर के बीच में हो या यहां पर अक्षयकुमार और इम्रान हाश्मी क एक दम नैचरल लगती है ड्राइविंग लाइसेंस फिल्म की स्टोरी अलरेडी अच्छी थी लेकिन डायलोग राइटर रिशब शर्मा की भी तारीफ करनी पड़ेगी क्योंकि यह स्टोरी को उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से हिंदी में एडैप्ट किया है और उनके लिखे गए ज़्यादा तर जोक्स वर्क करते हैं इसके लावा हमको सबसे ज़्यादा पसंद आया अभी मन्यू सिंग का कैरेक्टर एज सूरज दीवान जितना डंब था उनका कैरेक्टर उतना ही फनी भी था सबसे ज़्यादा उन्होंने हसाया फिल्म में अब फिल्म के की बात करते हैं फिल्म की शुरुआत काफी धीमी होती है तकरीबन 30 मिनट लगते हैं ड्रामा शुरू होने में तब तक बस चलने के लिए ही चीजें चल रही होती है उपर से कुछ सीन्स बहुत चीजी और क्रिजी भी लगते हैं अक्षय और इबरान के अलावा नुसरत ब हम कहेंगे कि ये फिल्म आप सिर्फ और सिर्फ उनके लिए ही देख सकते हो तो वेल फ्रेंट्स ये था फिल्म सेलफी का रिव्यू आपके लिए कोई थॉट्स हो तो कॉमेंट्स में बताना अगर लाइक सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल दबाई है तो गॉडड